Welcome friends, आप सभी का फिर से एक बार स्वागत है हमारे चैनल पे। और आज हम बात करने वाले हैं इस हफ्ते थिएटर्स में रिलीज हुई ओडिया फिल्म यानी कि दमन के बारे में। वैसे तो आप में से काफ़ी कम लोग ही होंगे जो उड़ीसा में नहीं रहते हैं, उनकी बात कर रहा हूं जिनको इस फिल्म के बारे में पता होगा। बट वीडियो की शुरुआत में एक चीज़ आपको मैं बताना चाहूँगा कि ये जो फिल्म है ये ओडिया फिल्म इंडस्ट्री की one of the important film है। ये एक ऐसी फिल्म है जो इंडस्ट्री को एक नया रूप देने की कोशिश कर रही है, एक ऐसी फिल्म है जो ओडिया सिनेमा को एक नया रूप देने की कोशिश कर रही है, जो इंडस्ट्री को रिवाइव करने की कोशिश कर रही है, जो ऑडियंस का इंटरेस्ट सिनेमा के अंदर, ओडिया फिल्मों के अंदर फिर से क्रिएट करने की कोशिश कर रही है। तो ऐसी एक फिल्म के बारे में हम आज बात करने वाले हैं। और क्योंकि मुझे पता है कि ये फिल्म आज की डेट में केवल उड़ीसा के अंदर लिमिटेड है, मुझे पता नहीं फिल्म का स्टैंडर्ड कैसा है, मैंने ट्रेलर देखा है उससे मुझे बस इतना पता चला है कि जो भी मैंने इससे पहले ओडिया सिनेमा के अंदर देखा है उससे लाख गुना बेटर चीज़ जो है ये बन के निकली है। तो इसीलिए हो सकता है कि आप में से जो लोग उड़ीसा को बिलोंग नहीं करते हैं उन्हें इस फिल्म के अंदर उतना कुछ इंटरेस्ट ना हो। इवन मुझे ये भी नहीं पता है कि ये फिल्म आने वाले समय में उड़ीसा के बाहर कहीं पर रिलीज़ होगी भी या नहीं, ओटीटी पर आएगी भी या नहीं, आती भी है तो सबटाइटल्स होंगे या नहीं, मुझे इस चीज़ के बारे में कुछ भी आइडिया नहीं है। बट मैं बस एक वीडियो बनाना चाहता था जहां पर मैं उन लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहता था, स्पेशली जो लोग उड़ीसा में रहते हैं, जो लोग पैसे खर्च करके थिएटर जाकर फिल्में देख सकते हैं, जो पैसे खर्च करते हैं थिएटर जाते हैं, Pushpa, K G F, triple R, Karthikeya two, Kantara जैसी फिल्मों को देखने जाते हैं, उन सभी से बस मैं एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि प्लीज़ इस फिल्म को जो है सपोर्ट कीजिए। देखिए, हमारी इंडस्ट्री जो है, ओडिया फिल्म इंडस्ट्री जो है, अच्छी है या बुरी है, वहाँ तक पहुँचने में भी मुझे लगता है कि अभी और ऐसी दमन जैसी तीन चार फिल्मों की ज़रूरत पड़ेगी, अच्छी है या बुरी है। सबसे पहली चीज़ हमें ये देखना चाहिए कि क्या इम्प्रूवमेंट हो रहा है या नहीं, और अगर इस चीज़ पर सवाल उठाया जाए तो डेफिनेटली मेरा जवाब होगा कि हाँ, दमन फिल्म के अंदर इम्प्रूवमेंट देखने को मिल रही है। ऑनेस्टली जब मैंने पहली बार इस फिल्म का ट्रेलर देखा था मुझे यकीन नहीं हुआ था कि सही में किसी ने अटेम्प्ट लिया है कि ऐसी कुछ फिल्म बनाने का, आ, रियलिस्टिक फिल्म बनाने का, ओरिजिनल फिल्म बनाने का, विदाउट एनी कमर्शियल एलिमेंट्स, कहीं पर भी कुछ भी ऐसा नहीं कि हमें साउथ से लेना है, बॉलीवुड से लेना है, इधर से लेना है, उधर से लेना है, प्योर ओरिजिनल ओडिया कंटेंट इसे मैं कहूंगा। तो ऐसी एक फिल्म के लिए मेरी पर्सनली एक रिक्वेस्ट है, जितने भी लोग उड़ीसा में रहते हैं, फिल्में देखना पसंद करते हैं, जाइए इस फिल्म को जो है थिएटर में देखिए। अगर आप इस फिल्म को सपोर्ट करते हो और इस फिल्म के बारे में अपना ऑनेस्ट फीडबैक अगर देते हो तो इससे दो चीज़ें होंगी। पहली चीज़, अगर आप इन्हें सपोर्ट करोगे तो जिन्होंने भी इनकी फिल्म पर पैसा लगाया है उनके अंदर भी एक कॉन्फिडेंस आएगा कि हाँ, हमारी जो ओडिया ऑडियंस है वो जाकर इस ऐसी फिल्में जो हैं, जो कमर्शियल फिल्में नहीं हैं, ऐसी फिल्मों को थिएटर में देखना पसंद करती है। तो एटलीस्ट इसी जॉनर के अंदर, ऐसे ही मेकिंग के अंदर जो है फिल्म के स्केल को बढ़ाया जा सकता है, पैसे लगाने को और ज़्यादा लोग तैयार होंगे, तो जो है प्रोडक्शन क्वालिटी और बेटर होगी और जो डायरेक्टर है उन्हें भी जानने को मिलेगा, सीखने को मिलेगा कि ऑडियंस जो है क्या पसंद करती है, क्या नापसंद करती है और क्या उन्हें इंप्रूवमेंट लानी चाहिए। तो एटलीस्ट आप जाइए इस फिल्म को थिएटर में देखिए, अपना फीडबैक दीजिए। मुझे पता नहीं दूसरा डायरेक्टर कौन क्या कर रहा है, बट इस फिल्म के मेकर्स जितने भी हैं उसके लिए तो मैं कह सकता हूं कि अगर इनको आप एक ऑनेस्ट फीडबैक दोगे, सपोर्ट करोगे, तो ये लोग जो है आगे और बेहतरीन फिल्में लेकर आएंगे। एक चीज़ जो मुझे, दो चीज़ें जो कल के दिन मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आई। पहली चीज़, एक Odia film release हो रही है, सीरियसली ଆପଣମାନେ ଏଇ ଫିଲ୍ମକୁ ବଡ଼ ବଡ଼ ସିନେମାରେ ବି କେବଳ ଗୋଟାଏ ଶୋ ଦେଇଛନ୍ତି। ମହାରାଜା ସିନେମା ଓଡ଼ିଶାର ମୋ ଯେତିକି ନଲେଜ ଅଛି one of the iconic theatre, ସେଠି ଏଇ ଫିଲ୍ମକୁ କେବଳ ଗୋଟାଏ ଶୋ ମିଳିଛି। ସବୁ ଶୋ ମୁଁ ରେକର୍ଡ଼ ଚେକ୍ କରୁଛି, ହାଉସଫୁଲ୍ ଯାଉଛି, ଅଲମୋଷ୍ଟ ସୋଲ୍ଡ ଆଉଟ୍ ହେଇଯାଉଛି। ପୁଣି ବି କାଲି ସଣ୍ଡେ ପାଇଁ ଏଇ ଫିଲ୍ମର ଶୋ କାଉଣ୍ଟସ୍ ବଢ଼ା ହେଇନି। ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଲାଗୁଛି କି ଓଡ଼ିଆ ଅଡ଼ିଏନ୍ସର କିଛି ଇଣ୍ଟରେଷ୍ଟ ଅଛି ଫୋନ୍ ଭୂତ ଭଳିଆ ସିନେମା ଦେଖିବାରେ? କାହିଁ ସେଇ ଫିଲ୍ମକୁ ଦୁଇଟା ଶୋ ଦିଆହେଇଛି? ଗୋଟାଏ ଶୋ ବି ରଖିଲେ ସେତିକି ଲୋକ ଆସିବେ ଦେଖିବାକୁ, ହେଇପାରେ କି କେହି ବି ନ ଆସନ୍ତି। ଆପଣ ଗୋଟାଏ ଶୋ ଏଇ ଫିଲ୍ମକୁ ଏକ୍ସଟ୍ରା ବଢ଼ାନ୍ତୁ, ହେଇପାରେ ତ କାନ୍ତାରା ଫିଲ୍ମର ବି ଗୋଟାଏ ଶୋ କେବଳ ସଣ୍ଡେ ପାଇଁ ଗୋଟାଏ ଶୋ କମ୍ କରିକିନା ଦମନ ଫିଲ୍ମର ଗୋଟାଏ ଶୋ एक्स्ट्रा बढ़ाନ୍ତୁ। पहली बात तो ये है कि एक Odia film release हो रही है, उसको इतना लिमिटेड शो मिला है, इतने लिमिटेड थिएटर्स मिले हैं। जितना मैंने पता किया ओडिशा के अंदर हार्डली शायद आज की डेट में 50-55 थिएटर्स वर्किंग थिएटर्स हैं, जिसमें से शायद 40-42 थिएटर्स के अंदर दमन फिल्म को जो है शोज दिए गए हैं। उसके अंदर भी अगर किसी थिएटर में केवल एक शो मिलेगा तो ये अपने आप में सोचने वाली बात है। देखिए, हम मानते हैं कि हो गया, मतलब जो गलतियां करनी थी कर ली फिल्म इंडस्ट्री ने, उन्होंने कर लिया, जिसके वजह से आप लोगों का जो भी एग्जिबिटर्स होंगे उनका भी एक भरोसा जो है वो टूट चुका होगा। बट अगर किसी फिल्म को अच्छा रिस्पांस मिल रहा है तो आपकी भी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि आप अपने तरफ से एक छोटा सा सपोर्ट दें और उसको एटलीस्ट संडे के दिन एक एक्स्ट्रा शो दें। दूसरी एक चीज़ जो मैं कहना चाहूँगा कि कल के दिन मैंने देखा कि ये फिल्म कल ही रिलीज़ हुई, ओडिया फिल्मों की कहीं पर पायरेसी नहीं होती है, कोई वेबसाइट पर अपलोड वगैरह नहीं होती है, फिर भी कुछ लोगों ने थिएटर के अंदर बैठकर पूरी की पूरी फिल्म उतार ली और उसे यूट्यूब पर अपलोड कर दिया। हालांकि मैंने आज सुबह देखा कि मेकर्स ने पुलिस कंप्लेन फाइल कर दी है और एक्शन जो है मेरे हिसाब से ले भी लिया गया होगा। बट ऐसी नौबत आई ही क्यों, क्या मिल गया? अभी आप केस हो चुका है, हो सकता है कि आप पर फाइन लगे, चार्ज लगे, आपको जेल भी जाना पड़ सकता है, तो करके क्या मिल गया? इवन अभी भी कुछ लोग अगर कर रहे हैं तो प्लीज़ इस चीज़ को बंद कीजिए। ढाई लाख लोगों ने उस फिल्म को देखा है, जस्ट इमेजिन अगर फिल्म को देखने के लिए ढाई लाख लोग अगर थिएटर में टिकट खरीद कर इस फिल्म को देखने जाएं तो ये फिल्म कितनी बड़ी सक्सेसफुल फिल्म साबित हो सकती है। जस्ट एवरेज टिकट प्राइस सौ रुपया लगा के चलिए, अपने आप में ये फिल्म कितनी बड़ी सक्सेसफुल फिल्म साबित हो सकती है। तो हमेशा तो ओडिया फिल्म आती नहीं है, बहुत लंबे समय के बाद कोई उड़िया फिल्म आई है। देखिए, आप हो सकता है कि आपका माइंडसेट कमर्शियल वाला बन चुका हो, आपको मास मसाला फिल्में ही पसंद हो, बट अगर आप ऐसा सोच रहे हो कि आने वाले समय में ओडिया फिल्म इंडस्ट्री के अंदर कोई बहुत अच्छी कमर्शियल फिल्म बनेगी, मास एंटरटेनिंग फिल्म बनेगी ना, तो उस चीज़ को अभी तो हो सकता है कि आने वाले तीन चार सालों तक अपने दिमाग से निकाल दीजिए, क्योंकि आपको सोचना पड़ेगा कि हमारे पास रिसोर्स कितना है और उस पर रिकवरी कितनी हो सकती है, या फिर मान लीजिए कि रिकवरी हमारी फिल्म में कितनी कर सकती है, तभी उस फिल्म को जो है कितना सोर्स मिल सकता है। अगर ओडिशा के अंदर हार्डली फिफ्टी फिफ्टी फाइव थिएटर्स चल रहे हैं तो रिकवरी भी उतनी ही होगी ना, और जितना पैसा आज की डेट में ओडिया फिल्म इंडस्ट्री के अंदर एक फिल्म पर मैक्सिमम लगाया जा सकता है, उतने बजट के अंदर हम एक्शन फिल्में नहीं बना सकते हैं। हमको दमन जैसी ओरिजिनल रियलिस्टिक फिल्में ही बनानी पड़ेगी और उसी पर ही हमारा अटेम्प्ट रहना चाहिए। मैं तो कहूँगा जितने भी मेकर्स आने वाले समय में एक्शन फिल्में बना रहे हैं, प्लीज़ उतना ही पैसा दमन फिल्म के जो डायरेक्टर हैं, ऐसे ही कुछ और टैलेंटेड डायरेक्टर्स को ढूंढिए, उनके साथ फिल्में बनाइए, रियलिस्टिक फिल्में बनाइए, उतने ही बजट पर दमन जैसी फिल्में या फिर ओरिजिनल कंटेंट वाली जो फिल्में होती हैं, रियलिस्टिक फिल्में, वो हो सकता है कि आप रोमांटिक ड्रामा ले लीजिए, वो हो सकता है कि आप हो सके तो उसमें थ्रिलर फिल्में ले लीजिए, सेंसिबल वे में, मैच्योर्ड वे में बनाने की कोशिश कीजिए उतने ही बजट के अंदर। कोशिश मत कीजिए कि एक्शन फिल्में बनाने की, ज़रूरी नहीं है कि babushaan महांती है तो वो एक्शन फिल्में ही करेंगे, अनुभव है तो वो एक्शन फिल्में ही करेंगे। उनके साथ मिलकर आप फिल्म बनाइए, उनको कन्विंस कीजिए कि हमें थोड़ा सा हटके सोचना पड़ेगा कि कुछ अलग करने का, जो कि दमन फिल्म के मेकर्स ने सोचा है। तो शुक्रिया अदा करना चाहूँगा दमन फिल्म के मेकर्स का, फिल्म के डायरेक्टर का, इवन babushaan भाई का, कि उन्होंने ये अटेम्प्ट लिया कुछ अलग ट्राई करने का, इंडस्ट्री को एक नया रूप देने का। तो मैं आशा करता हूँ कि ऑडियंस भी जो है इस फिल्म को थिएटर में देखने जाए, सपोर्ट करे। तो जाइए, देखिए, बताइए कैसी लगी है। अगर देख लिया है तो रिव्यू बताइए अपना honest review, discussion, analysis, comment section पूरी तरीके से आपके लिए खुला पड़ा हुआ है। तो दोस्तों बस यहीं तक आज का हमारा वीडियो। उम्मीद करते हुए आपको पसंद आया होगा। वीडियो से वीडियो लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।